बुक के चैप्टर फाइव में कहा गया है कि एक बार ज़्यादा लंबी ज़िंदगी जीने वालों से गाइडेंस लेते हैं कि वो क्या बोलते हैं। मतलब 110-10 सालों के लोग, इनमें से एक है मिसाओ ओकावा, जिनकी उम्र थी 117 साल। मतलब ये लेडी तीन सदियों तक ज़िंदा रही। जाने क्या क्या चीज़ें इसने देखी। 110 सालों तक तो ये लेडी अकेली खाती थी, अकेली रहती थी, सारे काम खुद से करती थी। वो कहती हैं कि राज तो सीधा सा है कि मैं अच्छा खाती थी, सुशी टेक्निक से खाना पकाती थी, पूरी नींद लेती थी। इन सब में एक बात बड़ी कॉमन मिलेगी कि ये लोग फ़िश खाते थे, लेकिन मांस नहीं। इसलिए जापान को लंबी उम्र जीने वालों की भूमि भी कहा जाता है। आज भी अगर आप गूगल पर सर्च करोगे तो आपको वर्ल्ड का ओल्डेस्ट पर्सन कोई ना कोई जापानी मिलेगा। कुछ बोलते हैं कि हम सिर्फ़ दो वक्त का खाना खाते हैं और अपना सारा काम खुद ही करना पसंद करते हैं। कुछ कहते हैं कि हम दारू जैसे नशे से दूर रहते हैं। कुछ बड़ी कमाल की बात बोलते हैं कि हमने अपना IKIGAI बना रखा है मतलब हमने 110 साल की पूरी प्लानिंग तैयार करके रखी है। क्या क्या करेंगे? दुनिया छोड़कर जाने का सबसे बेहतर तरीका यही है कि आप अपना काम करते करते मरो, इनके हिसाब से। इस उम्र में जब लोग बीमारी या शरीर के साथ ना देने का बहाना बनाते हैं, उस वक्त ये लोग काम करते हैं। नेक्स्ट चैप्टर में बात की गई है कि ये बड़ी एज के लोग क्या सीख देते हैं। सबसे पहली चीज़ तो जापान के बूढ़े बड़े लोगों की आबादी को देखकर हम लोगों को लगा जैसे वक्त यहाँ पर थम सा गया हो। इस बुक के राइटर बोल रहे हैं कि एक बूढ़ी औरत बोली, मैं होटल का खाना नहीं खाती, बल्कि अपनी गार्डन में फ़ार्मिंग करती हूँ और वही पका के खाती हूँ। और तो और यहाँ पर ज़्यादातर होटल्स में ऑर्गेनिक वेजिटेबल्स बनाना ही पसंद किया जाता है। यहाँ पर ग्रुप्स, बूढ़े बड़े लोगों के ग्रुप्स होते हैं और यहाँ पर सबसे छोटे मेंबर की एज ही 83 इयर्स थी। यहाँ पर राइटर बोलते हैं कि ग्रुप के सबसे छोटे मेंबर की एज 83 इयर्स थी। यहाँ पर ज़्यादा उम्र के लोगों का नाचते गाते बर्थडे मनाया जाता है, गाने गाते हैं, फेस्टिवल्स मनाते हैं, खेल खेलते हैं। यहाँ के लोग हमेशा बिज़ी रहते हैं, फ्री कोई नहीं मिलेगा। लेकिन इतना बिज़ी रहने के बावजूद इनके चेहरे पर टेंशन बिल्कुल दिखाई नहीं देगी। बड़े शांत चीज़ से अपना काम करते हैं। इनके कुछ नियम है। पहली चीज़ तो चिंता मत करो, लोगों से घुल मिल कर रहो, अपनी उम्र के लोगों से दोस्ती बनाओ, घुलो मिलो, बातें करो। दूसरी चीज़, अच्छी बातें फॉलो करो, अपना सारा काम खुद करना सीखो, खाना बनाना, कपड़े धोना। बूढ़े होने के बावजूद भी अगर आप अपने हाथ पैरों को चालू रखते हो ना, तो यकीनन आप एक लंबा जीवन जियोगे। जिस दिन आपने काम करना बंद कर दिया, उस दिन आपकी बॉडी भी खत्म होना शुरू कर देगी। सब्जियां जो आपको लंबी ज़िंदगी देती है, की बड़ी तारीफ की गई है इस बुक में। तीसरी चीज़ दोस्तों, दोस्तों के साथ रहो, बातें करो, डांस करो, घुलो मिलो और स्ट्रेस कम लो। चौथी चीज़, आराम से जियो, जल्दबाजी मत करो, किसी भी काम को खुद पर हावी मत होने दो, जल्दी उठो और जल्दी सो जाओ। ये सब बातें जापान के ओकिनावा के लिए कही जाती है, जिसका सेकेंड वर्ल्ड वॉर में बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ था दोस्तों।
भूखे मर रहे थे यहाँ के लोग, खाने को अनाज नहीं था। लेकिन आज डब्ल्यू एच ओ का मानना है कि यहीं पर दुनिया के सबसे ज़्यादा एज जीने वाले लोग रहते हैं। यहाँ के लोग साइकिल ज़्यादा चलाते हैं और सरकार का यहाँ पर नियम है कि दिन में सिर्फ 10 ग्राम से कम ही नमक खाया जाएगा, जिसको यहाँ के लोग बहुत स्ट्रिक्टली फॉलो करते हैं। पूरे जापान में कम से कम नमक ओकिनावा में ही खाया जाता है। यहाँ हार्ट अटैक से मौत होने की पॉसिबिलिटी सबसे कम है। इनकी सब्जियों में अगर आप वैरायटी गिनोगे तो 206 टाइप्स की तो वैरायटी, और दिन में कम से कम 18 वैरायटी ये खाते हैं सब्जियों में। 30% से ज़्यादा कैलोरीज ये सब्जियों से ही इनको मिलती है। शक्कर बहुत कम खाते हैं, मतलब कि प्रोसेस्ड रिफाइंड चीज़ों से दूर रहते हैं। मतलब गन्ने का जूस पी लिया लेकिन शक्कर नहीं खाएंगे। हफ्ते में 3 बार मछली खाएंगे। खाने में मीठा पकवान और चॉकलेट बहुत कम मिलेंगे इनके। दूसरा, पूरे जापान के मुकाबले ओकिनावा में लोग बहुत ही कम, पूरे जापान में बहुत ही कम कैलोरीज कंज्यूम करते हैं। यहाँ के लोग मानते हैं कि खाना खाने के बाद थोड़ी भूख होनी चाहिए। छोटे-छोटे बर्तनों में परोसने की वजह से ज़्यादा खाने की संभावना ख़त्म सी हो जाती है। आप देख लो, बौद्ध धर्म में भी कहा गया है कि उतना ही खाओ जितने की भूख है, ज़्यादा मत खाओ। ज़्यादा खाने से पचाने में टाइम लेगा, बॉडी को टाइम लगेगा, और पचा ना पाए तो वो फैट बन जाएगा। इससे आपका मोटापा बढ़ता है, जो कि बहुत बीमारियों की जड़ होता है। इसलिए कहा जाता है कि हफ्ते में 1 या 2 दिन उपवास रखना चाहिए। उपवास करने से आपका मेटाबॉलिज्म सही होता है। क्वालिटी की चाय यहाँ पर ज़्यादा पीना पसंद करते हैं लोग, green tea, white tea. Okinawa में एक फल होता है शिकुवासा, नींबू जैसा एसिडिक फल। इस फल का बड़ा यूज़ करते हैं ये लोग। नेक्स्ट चैप्टर में बात की गई है कि एक्टिविटीज़ क्यों ज़रूरी है। सदा जवान बने रहने के लिए ये ज़रूरी है कि लोग थोड़ी-थोड़ी सही एक्टिविटीज़ करते रहें, लेकिन रोज़ करते रहें। सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद जापान में रेडियो पर एक योग कार्यक्रम शुरू हुआ। ये योगा ना स्कूलों में पढ़ाई शुरू करने से पहले, कंपनियों में काम शुरू करने से पहले करवाई जाती थी, और आज भी 30% लोग अपना दिन इसी से शुरू करते हैं जापान में। लास्ट चैप्टर में बताया गया है कि ये लोग अपने इकिगाई के सहारे जीते हैं। परिस्थितियां इनके खिलाफ भी हो, लेकिन ये इकिगाई को फॉलो करते रहते हैं। इनका सिंपल सा फंडा है कि जिन चीज़ों पर कंट्रोल है उन्हें पूरे मन से करना है, जिन चीज़ों पर कंट्रोल नहीं है उसकी चिंता छोड़ देनी है। चिंता भगाने की एक टेक्निक है इनके पास में, गौर से सुनना उस टेक्निक को। उस टेक्निक का नाम है बुरे से बुरा क्या होगा। ये दिमाग में सोचकर चलो, एक हफ्ता अगर नौकर नहीं आएंगे तो बुरे से बुरा क्या होगा, इतना तो मैं झेल लूंगा, खुद काम कर लूंगा। लॉकडाउन में अगर मकान मालिक किराया नहीं छोड़ेगा तो बुरे से बुरा क्या होगा, इतना तो मैं झेल लूंगा, इतना मैंने बचा रखा है। ये बुरे से बुरा क्या होगा वाली टेक्निक से चिंता कम हो जाती है, क्योंकि जिस चीज़ पर हमारा कंट्रोल नहीं है उसे एक्सेप्ट कर लें, इसी में फ़ायदा है। उम्मीद करता हूँ आपको ये बुक पसंद आई होगी दोस्तों। आज की वीडियो में बस इतना ही।